बेसं से बनाने जा रहे हैं, इसके लिए हमने ली है 2 टेबल स्пून हल्दी, ओईल, स्वाधा नुसर नमक, 2 टेबल स्पून जीरा पौओडर, 3 टेबल स्पून काला नमक, 2 टेबल स्पून अजवैन पौडर, 2 टेबल स्पून काला मीरी पाौडर और यह लसंद का पानी लिया है हमने, लसंद का पेस्ट करके उसका पानी निकल लिया है, आधा केजी बेशन लिया है और पानी, हम इसको अच्छे से एक एक चीज डालके उसको मिक्स कर लेंगे, हल्दी डाली है हमने, काला मेरी, अजवाइन, जीरा बाना, लसंद पेस्ट, सादा नुसर नमक, उसको गुण लेंगे, टिक से, थोड़ा सा उपर से पेल डाल रहे है हम, पेस्ट हमने डाल दे उसमें, पानी डालके एच्छे से मिक्स कर लेंगे, जैसे हम आटा गुनते हैं, उससे थोड़ा पतला कर लेंगे, ये बेसन हमारा रेडी हो चुका है, हम इसे अब दस मिनिट के लिए रख देंगे, दस मिनिट हो चुके है, एक कंटेनर लिया है हमने, इसमें सेव निकला जाता है, इसमें मोटा सेव निकलेगा, इसमें पतला सेव निकलेगा, तो अब हम इसको ओईल लगा के, हमने इसमें बीच में ओईल लगा लिया है, अब इसमें हम इसमें हम बेसन डालेंगे, और इसका सेव निकलेंगे, हमने इक तरब ओईल रखा है, गरम होने के लिए, कंटेनर हमने बर लिया है, इसमें, ओईल गरम हो चुका है क्या, हम देखेंगे उसमें, एक छोटा सालोई अडाल दे उसमें, ओईल गरम हो चुका है, इस तरह से ओईल में गुमाले तूरा, अब देख सकते हैं, क्जी चेता है, अबाएच में टूरां में एक घसमें के छोटा है, एक वार कि अंगाई भाखाता है, हैंgovernज खेंगार में भावधारी के रदधाने वाटा, अवराय संने के तरह से समद हो आट विए्यम हो उसमेदाने दोल ओब अलिया है, पाटाले हैंतों रखा जाती है मैंने गैंस तेज रखे है, एक साइड से हो चुकी है, हम दूसरी तरप से पलट देंगे, हमारी से रेडी हो चुकी है, उसका पूरा ओयल निकाल लें, ऐसे ही हम सारी सेव निकाल लेंगे, अब हम पत्ली से रेडी है, अब हम पत्ली से रेडी निकालेंगे, हम लेडे हमेरे झालेंगे, वो चुकी हमारी तरप मेंगे की तरप सेव रड़ी हो चुकी है, हम इसको निकाल लेंगे एक डिश में, हम सारी सेव निकाल लेंगे अब ऐसे ही, हमारी रेसिपी रेडी है, हमने लसन बेसन सेव बनाई है, आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगे होगी तो हमारा चाइनल जरूर लाइक और सब्सक्राइब करें झाल